नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। आज राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पुण्यतिथि है, जहां इस अवसर पर एक तरफ देश के तमाम लोग महात्मा गांधी को उनकी पुण्यतिथि पर याद कर रहे हैं और भावपूर्ण तरीके से श्रद्धांजलि भी दे रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ राहुल गांधी का एक ट्वीट महात्मा गांधी के पुण्यतिथि को लेकर सामने आया है, जहां पर उन्होंने हिंदुत्व पर विवादित बयान भी दिया है। साथ ही साथ उन्होंने हिंदुत्व पर सवाल भी खड़े किए हैं, जिसको लेकर अब उन्हें देश की तमाम जनता और राजनीतिक दल हमला करते हुए नजर आ रहे हैं और अब राहुल गांधी सवालों के घेरे में खड़े हो चुके हैं। ऐसे में क्या कुछ ट्वीट किया गया है राहुल गांधी के तरफ से महात्मा गांधी के पुण्यतिथि के अवसर पर, आखिर क्या है वो विवादित बयान जो उन्होंने हिंदुत्व के खिलाफ किया है, पहले आप इस पूरे ट्वीट को देखिए। राहुल गांधी ने ट्वीट कर लिखा है कि एक हिंदुत्ववादी ने गांधी जी को गोली मारी थी। सब हिंदुत्ववादियों को लगता है कि गांधी जी नहीं रहे, जहां सत्य है वहां आज भी बापू जिंदा है। दरअसल राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर congress नेता राहुल गांधी ने हिंदुत्ववाद को निशाने पर लिया है, लेकिन उनके तंज से अब नया बवाल हो गया है। महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर रविवार को congress नेता राहुल गांधी ने उन्हें याद करते हुए हिंदुत्व को लेकर बिना किसी संगठन का नाम लिए हिंदुत्ववाद से प्रेरित संगठनों जैसे आरएसएस, भाजपा पर हमला बोला है। राहुल गांधी ने ट्वीट कर ये उक्त बातें लिखी है, सब हिंदुत्ववादियों को लगता है कि गांधी नहीं रहे, जहां सत्य है वहां आज भी बापू जिंदा है। दरअसल राहुल गांधी हमेशा से गोडसे को हिंदुत्ववादी करार देते आए हैं। वहीं उनके कुछ पूर्व के बयानों में वे भाजपा और आरएसएस के लोगों को भी हिंदुत्ववादी मानते हैं। हालांकि राहुल गांधी के अनुसार हिंदू और हिंदुत्ववादी में खासा फर्क है। राहुल खुद को हिंदू बताते हुए भाजपा से जुड़े लोगों को हिंदुत्ववादी करार देते हैं। जब राहुल गांधी पर कई लोगों ने आपत्ति जताते हुए इसे हिंदुओं के खिलाफ की गई टिप्पणी करार दिया, कई लोगों ने राहुल के खिलाफ ट्वीट कर अपनी भड़ास भी निकाली। राहुल गांधी ने गांधी जी के पसंदीदा भजन रघुपति राघव राजा राम और चश्मे वाली फोटो शेयर करते हुए लिखा है कि एक हिंदुत्ववादी ने गांधी जी को गोली मारी है। 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे ने गांधी जी को गोली मारी थी, इसीलिए इस दिन को शहीद दिवस के तौर पर भी मनाया जाता है। इस बीच शनिवार को महाराष्ट्र में ठाणे जिले की एक अदालत ने कहा कि राहुल गांधी के खिलाफ राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यकर्ता द्वारा दायर मानहानि के मुकदमे की सुनवाई 5 फरवरी से रोजाना की जाएगी। दीवानी अदालत के न्यायाधीश और भिवंडी में न्यायिक मजिस्ट्रेट प्रथम श्रेणी जेवी पालीवाल ने यह आदेश जारी किया है। इस मामले में राहुल के खिलाफ आरोप तय किए गए हैं। चार साल पहले 2018 में राहुल गांधी ने अपने भाषण में आरोप लगाया था कि महात्मा गांधी की हत्या के पीछे संघ का हाथ था। आरएसएस के एक स्थानीय कार्यकर्ता राजेश कुंते ने उन पर मुकदमा करते हुए कहा है कि राहुल के बयान से आरएसएस की प्रतिष्ठा को ठेस पहुँची है। ठाणे की अदालत ने 2018 में मामले में राहुल के खिलाफ आरोप तय किए थे। हालाँकि राहुल गांधी आरोपों को स्वीकार करने से इनकार कर चुके हैं। इस क्रम में सुप्रीम कोर्ट के एक हालिया आदेश का हवाला देते हुए अदालत ने कहा है कि राहुल के खिलाफ मामले बेस श्रेणी के तहत आते हैं और अतः इस पर प्राथमिकता से तेजी से और नियमित आधार पर सुनवाई किए जाने की जरूरत है। राहुल गांधी अब अपने नए विवादित बयान को लेकर चर्चे में आ चुके हैं और साथ ही साथ एक बार फिर से वो पूरे देश के सामने घिरते हुए नजर आ रहे हैं। जैसे ही राहुल गांधी की तरफ से आज ये ट्वीट किया गया, पूरे देश में साथ ही साथ तमाम राजनीतिक दलों में, खासकर भाजपा और आरएसएस में बवाल मचता हुआ नजर आ रहा है। हर कोई राहुल गांधी पर विवादित टिप्पणी कर रहा है, उन्हें ट्रोल कर रहा है और उनसे माफी मांगने को कह रहा है। ऐसे में अब देखना यह होगा कि भाजपा और आरएसएस की तरफ से क्या कुछ प्रतिक्रिया निकलकर सामने आती है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बनी रही news4nation में। नमस्कार।